डियर लर्नर्स, मैं राकेश कुमार गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूँ व्यवसाय अध्ययन के एक नए चैप्टर में, जिसका नाम है व्यवसाय की उभरती पद्धतियाँ। आज के इस भाग में हम चर्चा करेंगे ई कॉमर्स की अवधारणा पर, ई कॉमर्स और ई बिजनेस की परिभाषा व इन दोनों के बीच अंतर समझेंगे, ई बिजनेस के लाभ, इसका क्षेत्र और इसकी सीमाओं के बारे में भी चर्चा करेंगे। ई कॉमर्स के दौरान ऑनलाइन लेन देन कैसे किया जाता है, ई बिजनेस के सफल कार्यान्वयन के लिए कौन-कौन सी आवश्यकताएँ होती हैं, व्यापार लेन देन की सुरक्षा संबंधित विषयों पर भी आज के सत्र में हम चर्चा करेंगे और इसके साथ-साथ हम बीपीओ एंड केपीओ पर भी चर्चा करेंगे। ई कॉमर्स की मानक परिभाषा एक वाणिज्यिक लेन देन है जो इंटरनेट पर होता है। बहुत सारी ऑनलाइन वेबसाइट्स के बारे में आपने सुना होगा। ये सभी online store e commerce website के उदाहरण हैं। 2019 तक वैश्विक खुदरा ई कॉमर्स 5.3 ट्रिलियन डॉलर था। यह 2023 तक संभवतः 6.5 ट्रिलियन डॉलर से अधिक तक पहुंच जाएगा। आइए विस्तार से जानते हैं ई कॉमर्स और ई बिजनेस के बारे में। ई कॉमर्स, जिसे हम इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स भी कहते हैं, इसका मतलब है इंटरनेट पर माल, उत्पाद या सेवाओं की खरीद और बिक्री से। ई कॉमर्स को इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, जैसा मैंने बताया, या इंटरनेट कॉमर्स के रूप में भी जाना जाता है। ये सेवाएं इंटरनेट नेटवर्क पर ऑनलाइन प्रदान की जाती हैं। पैसे, फंड और डेटा का लेन देन भी ई कॉमर्स के रूप में माना जाता है। ये व्यापार लेन देन चार तरीकों से किए जा सकते हैं: business to business, business to customer, customer to customer और intra B commerce. E commerce e commerce computer और इंटरकनेक्टेड दूरसंचार नेटवर्क का उपयोग करके इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों की मदद से व्यवसाय संचालित करने की प्रक्रिया को संदर्भित करता है। इसमें ऑनलाइन खरीदारी, ऑनलाइन व्यापार, ई शॉपिंग आदि शामिल होते हैं। ई कॉमर्स इंटरनेट के माध्यम से व्यापारिक क्रियाएं कार्यान्वित करने की प्रक्रिया है। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कंप्यूटर नेटवर्क के माध्यम से वस्तुओं, सेवाओं एवं सूचनाओं का क्रय विक्रय किया जाता है। इस प्रकार ई कॉमर्स में वस्तुओं एवं सेवाओं का इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से व्यापार होता है। ई बिजनेस का अर्थ इंटरनेट पर बिजनेस चलाना है। इसमें न केवल क्रय विक्रय अपितु ग्राहकों को सेवा प्रदान करना व व्यावसायिक साझेदारी के साथ सहयोग करना भी शामिल है।
ई व्यवसाय में व्यवसायों की प्रक्रियाओं की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है, जैसे आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन, इलेक्ट्रॉनिक ऑर्डर प्रोसेसिंग और ग्राहक संबंध प्रबंधन। इसलिए ई बिजनेस प्रक्रियाएँ कंपनियों को अधिक प्रभावी और कुशलता से संचालित करने में मदद करती हैं। ई व्यवसाय में न केवल ग्राहक और आपूर्तिकर्ताओं के साथ बातचीत शामिल है, बल्कि विभिन्न विभागों और व्यक्ति के बीच बातचीत और व्यवहार भी हैं। इस प्रकार ई व्यवसाय एक व्यापक शब्द है, जिसमें ई कॉमर्स और अन्य इलेक्ट्रॉनिक रूप से संचालित व्यावसायिक कार्य शामिल हैं। तो हम कह सकते हैं ई कॉमर्स प्लस सभी ई व्यापार कार्य ई बिजनेस कहला सकते हैं। अब हम जानते हैं ई कॉमर्स और ई बिजनेस के बीच का अंतर। ई कॉमर्स शब्द का अर्थ ई बिजनेस की तुलना में संकुचित है। इसका अभिप्राय केवल वस्तुओं व सेवाओं की जानकारी, आदेश व भुगतान के लिए इंटरनेट का प्रयोग करने से है, जबकि ई बिजनेस का अर्थ ई कॉमर्स की तुलना में व्यापक है। ई बिजनेस में ई कॉमर्स के अलावा वे संपूर्ण व्यावसायिक क्रियाएं आती हैं जो इंटरनेट व कंप्यूटर नेटवर्क के माध्यम से की जा सकती हैं। ई कॉमर्स प्लस अन्य संपूर्ण व्यावसायिक क्रियाएं is equal to e business. E business के लाभ। तो ई बिजनेस करने के बहुत सारे लाभ हो सकते हैं, हम जानते हैं वो लाभ क्या-क्या हैं। व्यापक पहुंच। ई कॉमर्स विक्रेताओं को एक वैश्विक पहुंच प्रदान करता है। यह स्थान के अवरोध को दूर करता है। अब विक्रेता और खरीदार स्थान की बाधा के बिना आभासी दुनिया में मिल सकते हैं। ई बिजनेस के लाभ में एक और जो उसका सबसे बड़ा लाभ है वह है इसे शुरू करना बहुत आसान होता है और इसमें निवेश की बहुत कम आवश्यकता होती है। जब हम एक बिज़नेस स्टार्ट करते हैं तो उसके लिए हमें एक शॉप, एक बिल्डिंग और बहुत सारी सामग्री की रिक्वायरमेंट होती है। बट जब हम ई बिज़नेस स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए ना तो हमें कोई शॉप, ना ही सामान को इकट्ठा करने की ज़रूरत होती है, जिससे बहुत सारी लागत और निवेश बचता है। ये बहुत ही सुविधाजनक है। हमारे कस्टमर इसके द्वारा दिन में 24 घंटे, हफ्ते में सातों दिन और साल में तीन सौ पैंसठ दिन अपनी सुविधा अनुसार शॉपिंग कर सकते हैं। गति। ई बिजनेस ने व्यवसाय की गति को बहुत तेज़ बढ़ा दिया है। इसमें समय व प्रयासों की बहुत ज़्यादा बचत होती है और कस्टमर को बिना मार्केट जाए जो भी सामान ऑर्डर करना है वह सामान ऑर्डर करके मंगा सकता है।
शीघ्र सुपुर्दगी यानी क्विक डिलीवरी। ई बिजनेस में एक सबसे जो इम्पोर्टेंट इसका लाभ है वह है डिलीवरी बहुत जल्दी हो जाती है। आप यहाँ पर ऑर्डर करते हैं, वह आपको गारंटी देते हैं कि जल्दी से जल्दी आपको माल पहुँचाने की कोशिश करेंगे और जैसा वो प्रॉमिस करते हैं ज़्यादातर उस समय पर माल आप तक पहुँच जाता है। व्यापक पहुँच, एक अच्छी तरह से विकसित कंप्यूटर नेटवर्किंग सिस्टम की मदद से व्यवसाय की इकाई सभी राष्ट्रीय और वैश्विक स्तर पर काम कर सकती हैं। तो जिन वेबसाइट के थ्रू आप शॉपिंग करते हैं, हो सकता है वह भारत से बाहर से संचालित होती हैं और आपकी पहुंच सिर्फ भारत तक ही नहीं बल्कि भारत के बाहर भी हो चुकी है। ग्राहक सेवा में सुधार, जब भी ग्राहकों को इसकी आवश्यकता होती है, ई कॉमर्स हमारी कंपनी को व्यवसाय के लिए खुला रखने में सक्षम बनाता है। यह ग्राहक के लिए बहुत ही सुविधाजनक है, ग्राहक के लिए बहुत आसान कर देता है चीज़ों को और ग्राहक को सारी ताज़ा जानकारी इसके द्वारा उपलब्ध होती है। कम लागत, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स से लेन देन की लागत को काफ़ी कम कर दिया है। इसके लिए ना तो कोई ईंट गारे की दुकान की ज़रूरत होती है, जिससे इसने बहुत सारी निश्चित लागतों को समाप्त कर दिया है और कंपनी के लाभ के मार्जिन को बढ़ा दिया है। अब हम जानते हैं ई बिजनेस के कार्य क्षेत्र के बारे में। ई बिजनेस में के कार्य क्षेत्र को चार भागों में विभाजित किया जा सकता है। बी टू बी यानी व्यवसाय से व्यवसाय e commerce, B to C यानी व्यवसाय से उपभोक्ता e commerce, C to C उपभोक्ता से उपभोक्ता ई कॉमर्स और इंट्रा बी कॉमर्स। तो ई बिजनेस इन चारों का सम है। सबसे पहले हम जानते हैं बी टू बी यानी व्यवसाय से व्यवसाय ई कॉमर्स क्या है। बी टू बी से तात्पर्य निम्न के बीच इंटरकनेक्शन से है। उत्पादक का सामग्री आपूर्तिकर्ता से, उत्पादक का थोक विक्रेता से, थोक विक्रेता का फुटकर विक्रेता से। ये डायरेक्टली कस्टमर से डील नहीं करते। व्यवसाय से व्यवसाय ई कॉमर्स, आइए जानते हैं इसकी प्रक्रिया को। व्यवसायिक संगठन जो भी अपना माल बेचना चाहता है वह अपना माल अपनी वेबसाइट पे दिखाता है। जो भी व्यक्ति माल खरीदना चाहता है वह ऑर्डर प्रक्रिया को पूरा करता है, जिसमें वह ऑर्डर वेबसाइट के थ्रू ऑर्डर प्लेस करता है और व्यावसायिक संगठन उस ऑर्डर को रिसीव करके उसको विक्रेता को पहुंचाता है। तो यहाँ पर व्यावसायिक संगठन भी एक विक्रेता है जो कि थोक विक्रेता के साथ संबंधित होता है और थोक विक्रेता उपभोक्ता को वह माल सप्लाई कर सकते हैं।
व्यवसाय से उपभोक्ता यानी कि B to C e commerce, इसमें उत्पादक उपभोक्ता को सामान बेच सकता है या फुटकर विक्रेता उपभोक्ता को सामान बेच सकता है। अब जानते हैं इसकी कार्यविधि के बारे में। व्यापारिक संगठन जो भी अपना सामान बेचना चाहता है वह वेबसाइट पे उसको दिखाता है। जो भी उपभोक्ता माल खरीदना चाहता है वह वेबसाइट पर उसका ऑर्डर करता है। व्यापारिक संगठन उसका ऑर्डर रिसीव करने के बाद उस ऑर्डर को उपभोक्ता को सप्लाई करता है। उपभोक्ता से उपभोक्ता ई कॉमर्स, इसमें दोनों ओर पर उपभोक्ता उस सामान के लिए सौदा करते हैं जिसके लिए कोई स्थापित बाजार तंत्र नहीं है। जैसा कि आपने कुछ वेबसाइट्स के बारे में सुना होगा जो पुरानी किताबें और उपयोग किए गए घरेलू उपकरण को बेचना चाहते हैं, तो उपभोक्ता जो उन उपकरणों को खरीदना चाहते हैं वह उस उपभोक्ता जो उस सामान को बेचना चाहते हैं से कांटेक्ट में आते हैं और सामान खरीदते हैं। ऐसी पुस्तकें जिनके लिए कोई स्थापित बाजार तंत्र नहीं है, इसमें ज़्यादातर वह उपभोक्ता से उपभोक्ता के अंदर खरीदी जा सकती है। इसके कार्यविधि को हम समझते हैं। तो जो भी उपभोक्ता अपना उत्पाद बेचना चाहता है वह विज्ञापन अपनी एक वेबसाइट पर प्रसारित करता है। जो उपभोक्ता उसको खरीदना चाहते हैं वह उसको देखते हैं और अगर उनको वो सामान पसंद आता है तो उसके लिए वे ऑर्डर करते हैं। वे दोनों आपस में कांटेक्ट करते हैं। तो जो उपभोक्ता सामान खरीदना चाहता है वह धन देता है और जो उपभोक्ता सामान देना चाहता है वह अपना उत्पाद उस व्यक्ति को दे देता है। इंट्रा बी कॉमर्स, इसमें फर्म में विभिन्न विभागों के बीच बातचीत और व्यवहार को हम इंटरनेट के थ्रू करते हैं। इंट्रा बी कॉमर्स में एक ऑर्गेनाइजेशन के बहुत सारे विभाग आपस में संबंध रखते हैं, जैसा कि विपणन विभाग, उत्पादन विभाग या वित्त विभाग के बीच में जो संबंध है, जो भी वो इंटरनेट के थ्रू बातचीत करते हैं या डिस्कशंस करते हैं, वह सब इंट्रा बी कॉमर्स का पार्ट हो सकता है। अब हम इसकी सीमाओं के बारे में बात करते हैं। सबसे पहली जो सीमा है, इसमें ग्राहकों के साथ व्यक्तिगत संपर्क का अभाव है। कपड़े, आभूषण जिनको हमें ट्राई कर कर लेना होता है, वह ई कॉमर्स या ई बिजनेस की सहायता से खरीदना थोड़ा सा मुश्किल होता है। वेब हमें प्रदान करता है उत्पाद की विस्तृत जानकारी, लेकिन ग्राहक इसमें माल को देख नहीं सकता, महसूस या प्राप्त नहीं कर सकते। लेन देन को जल्दी से अंतिम रूप दिया जा सकता है, लेकिन सामान के भौतिक डिलीवरी में अक्सर लंबा समय लगता है और जिससे ग्राहक को असुविधा होती है।
कई बार जो रिटर्न और दोषपूर्ण माल आ जाता है, उसको वेबसाइट के थ्रू वापस तो किया जा सकता है, लेकिन इसमें लगने वाला समय और कार्य दोनों ही बढ़ जाते हैं। इंटरनेट शॉपिंग में हम परिवार के साथ खरीदारी का अनुभव नहीं कर सकते। नियमित खरीदार के लिए यह उपयुक्त नहीं है, क्योंकि बहुत छोटी छोटी चीज़ों के लिए हमें बाज़ार जाना ही पड़ता है तो ई बिज़नेस वह चीज़ें बहुत कम समय पे उपलब्ध नहीं करा पाता। इसमें वित्तीय जोखिम हो सकते हैं और मनोवैज्ञानिक नुकसान भी होता है। अब हम ई कॉमर्स में किस तरह से लेन देन किया जाता है, इस प्रक्रिया को समझते हैं। जो भी व्यक्ति सामान खरीदना चाहता है, वह सबसे पहले खोज करता है एक वेबसाइट की, जिस वेबसाइट पे वो सामान ले सकता है। तो बहुत सारी वेबसाइट को विज़िट करने के बाद वह ये देखता है कि कौन सी वेबसाइट पे उसको वह सामान मिल सकता है जिसकी उपभोक्ता को ज़रूरत है। जब वह सेटिस्फाइड हो जाता है कि उसको जो सामान चाहिए वह किसी वेबसाइट पर उपलब्ध है और वह वहाँ से खरीद सकता है तो वह उस वेबसाइट पर जाकर अपने सामान के लिए आदेश कर सकता है और उससे संबंधित सारी शर्तें पढ़ सकता है। जब ग्राहक संतुष्ट है तो वो आदेश करने के लिए पंजीकरण फॉर्म भरता है और एक पासवर्ड के साथ अपना खाता बनाता है। ऑर्डर करने के बाद उसको अपने क्रेडिट कार्ड का नंबर, उसकी समाप्ति तिथि और साथ ही अपना बिलिंग पता भी भुगतान के लिए भरना पड़ता है। विक्रेता उसको सत्यापित कर सकता है। डेबिट कार्ड का उपयोग भी इस उद्देश्य के लिए किया जा सकता है और भुगतान मेल द्वारा भेजे गए चेक द्वारा भी किया जा सकता है। इसके बाद वितरण, भुगतान किया, आश्वासन दिया, जो भी कस्टमर है उसने भुगतान कर दिया तो उसको सेलर से आश्वासन मिल जाता है कि उसका सामान डिलीवर हो जाएगा। वेंडर सामान की डिलीवरी की व्यवस्था करते हैं, जैसा भी बायर ने अपना निर्देश दिया है। माल मिलने के बाद भी ग्राहकों को कई बार कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जिन्हें बिक्री की बात की समस्याएँ कहते हैं। तो इसके लिए भी ई कॉमर्स वेबसाइट बिक्री के बाद सेवाएँ देती हैं। किसी भी लेन देन में क्षतिग्रस्त या दोषपूर्ण सामान जैसी समस्याएँ हो सकती हैं। मशीनरी या उपभोक्ता टिकाऊ जैसी वस्तुओं के लिए रख रखाव के लिए वारंटी का प्रावधान हो सकता है। सुरक्षा के लिए सावधानियाँ। यह बहुत ही सिक्योर होता है, लेकिन यह तभी सिक्योर है जब हम कुछ सावधानियाँ बरतें। तो सबसे पहली सावधानी पासवर्ड होती है। ऑनलाइन शॉपिंग में किसी व्यक्ति को ऑनलाइन विक्रेता के साथ पंजीकरण करना होता है। यह एक अनधिकृत व्यक्ति द्वारा लॉगिन से बचने के लिए पासवर्ड प्रदान करता है। जो पासवर्ड है वो अच्छे से बनाना चाहिए ताकि वह लीक ना हो सके।
सत्यता, यदि आवश्यक हो तो संदेश के केंद्र को ऑफलाइन सत्यापन का उपयोग करके ठीक से पहचाना जाए। इससे पासवर्ड की धोखाधड़ी या दुरुपयोग की किसी भी संभावना से बचा जा सकता है। यह एक कोड में डेटा के रूपांतरण को संदर्भित करता है ताकि इसे अन्य उपयोगकर्ताओं द्वारा नहीं पढ़ा जा सके। डेटा को रूपांतरण करके एक कोड में परिवर्तित कर दिया जाता है। डेटा को प्रेषक द्वारा कोड में बदल दिया जाता है और रिसीवर द्वारा डिकोड किया जाता है। तो उसका प्रोसेस, सबसे पहले जो डेटा होता है उसको एक कोड में डालते हैं और जो भी उस रिसीवर है वो उस कोड को डिकोड करता है और ये वेरीफाई करता है कि वह जो भेजा गया था ये उसी व्यक्ति द्वारा भेजा गया था। डिजिटल हस्ताक्षर सुरक्षा की लिए यह भी एक बहुत ही अच्छा उपाय है। एक डिजिटल सिग्नेचर का उपयोग संदेश के केंद्र को प्रमाणित करने और संदेश की अखंडता की जांच करने के लिए किया जा सकता है ताकि ट्रांजिट में कोई परिवर्तन ना हुआ हो। ट्रांसमिशन, प्रमाणीकरण और अखंडता के संदर्भ में डिजिटल हस्ताक्षर को बहुत ही सुरक्षित माना जाता है, बशर्ते इसे एक निर्धारित तरीके से बनाया गया हो या इसके इस्तेमाल करने वाले व्यक्ति के एक्सक्लूसिव नियंत्रण के तहत इसका उपयोग किया जाए। भरोसेमंद तीसरा पक्ष। सुरक्षा सुनिश्चित करने का एक और तरीका है कि लेन देन के एक प्रति को दोनों पक्षों द्वारा विश्वसनीय किसी तीसरे पक्ष को प्रेषित किया जाए और जहां लेन देन का रिकॉर्ड किसी भी विवाद को निपटाने के लिए इस्तेमाल किया जा सके। ऑनलाइन लेन देन की भुगतान की विधियाँ। अब हम जानते हैं कि जो भी हमने ऑनलाइन में लेन देन किया है उसके भुगतान के लिए क्या-क्या विधियाँ हो सकती हैं। तो उसके भुगतान में हम कैश ऑन डिलीवरी या सुपुर्दगी के समय नकद देकर अपनी ट्रांजैक्शन के लिए भुगतान कर सकते हैं। इसके अलावा चेक, डिजिटल कैश या ई मनी, डेबिट और क्रेडिट कार्ड और नेट बैंकिंग के द्वारा फंड हस्तांतरित करके भी हम अपनी ट्रांजैक्शन के लिए भुगतान कर सकते हैं। ई व्यवसाय के सफल कार्यान्वयन के लिए क्या-क्या आवश्यक है? तो इसके लिए हमें एक कंप्यूटर हार्डवेयर, जो भी कंपनी ई व्यवसाय करना चाहती है उसको उसके लिए एक अपनी वेबसाइट बनानी पड़ेगी, योग्य कर्मचारी और एक विश्वसनीय भुगतान प्रणाली। ये सभी आवश्यकताएं हैं एक ई व्यवसाय को स्टार्ट करने के लिए और उसको चलाए रखने के लिए। ई कॉमर्स से संबंधित सुरक्षा समस्याएं। जैसा कि अभी हमने जाना था कि ई कॉमर्स में हमें सुरक्षा का बहुत ध्यान रखना चाहिए, तो किस तरह के जोखिम का हमें सामना करना पड़ सकता है यह हम जानेंगे। सबसे पहला है लेन देन में जोखिम। किस तरह का जोखिम हमें लेन देन में हो सकता है? अगर आदेश पूरा ना हो, वितरण पर डिफ़ॉल्ट हो या भुगतान पर डिफ़ॉल्ट हो। हमने आदेश किया, लेकिन हमारा आदेश पेमेंट लेने के बाद भी हमें नहीं प्राप्त हुआ। जब हमने उसकी डिलीवरी के लिए बोला तो हमें डिलीवरी नहीं मिली और कस्टमर ने भुगतान करने के लिए कैश ऑन डिलीवरी फैसिलिटी का आवेदन किया था, लेकिन वह कैश डिलीवरी पर पे करने में फेल हो गया। इम्पर्सोनेशन या प्रतिरूपण, डाटा संग्रह और संचरण जोखिम, जैसे हैकिंग करके कोई हमारा पासवर्ड चोरी कर सकता है और हमारी जगह ट्रांजैक्शन कर सकता है। वायरस के थ्रू भी हमारा जो डाटा है वह ख़राब हो सकता है, चोरी हो सकता है और कई बार ब्रांड हैकिंग भी हो सकती है, यानी कि किसी और ब्रांड का माल बेच कहकर हमें कोई दूसरा ब्रांड बेच दिया जाता है। ई कॉमर्स और ई व्यवसाय के बारे में जानने के बाद हम जानते हैं बीपीओ के बारे में, जिसे बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग या व्यवसाय प्रक्रिया बाह्य स्रोतीकरण कहते हैं। आउटसोर्सिंग उस प्रक्रिया को कहते हैं जिसमें एक कंपनी अपने किसी आंतरिक कार्य के लिए दूसरी कंपनी के साथ समझौता करके वह काम करवाती है। आपने अपने विद्यालयों में देखा होगा कि आपके स्कूल में बहुत सारी कई फैसिलिटीज़ के लिए स्कूल दूसरे व्यक्तियों या दूसरी संस्थाओं पर आश्रित होता है। जैसे आपके स्कूल की कैंटीन स्कूल ना चलाकर कोई कैंटीन वाले चलाते हैं, या आपके स्कूल का ट्रांसपोर्ट स्कूल खुद ना लेकर किसी ट्रांसपोर्ट एजेंसी को हायर कर सकता है। इसी के साथ साथ आपके स्कूल का बुक स्टोर भी शायद स्कूल संचालित ना करता हो। इसी को हम बीपीओ कहते हैं। इसकी विशेषताएँ या प्रकृति के बारे में समझते हैं। आउटसोर्सिंग में कुछ काम को अन्य फर्मों से कराने का अनुबंध करना शामिल होता है। इसमें संस्थाएँ गैर मुख्य गतिविधियाँ आमतौर पर आउटसोर्स करती हैं। व्यावसायिक प्रक्रियाओं को एक कैपेटिव इकाई या किसी तीसरे पक्ष को आउटसोर्स किया जा सकता है। व्यवसाय में हम खुद ही गैर मुख्य गतिविधियों के लिए एक अलग से इकाई बना सकते हैं या उनके लिए किसी तीसरे पक्ष को हम हायर कर सकते हैं। अब हम जानते हैं इसकी आवश्यकताएँ और लाभ। मुख्य गतिविधियों पर ध्यान केंद्रित करना, जो आउटसोर्सिंग का सबसे बड़ा लाभ है। तो सबसे ज़्यादा इसका फ़ायदा उठाया जा सकता है कि जो भी हमारा संस्थान है वह केवल मुख्य गतिविधियों पर फोकस करे और अन्य गैर ज़रूरी गतिविधियों के लिए वह एजेंसी को हायर कर सकता है जो उस काम में एक्सपर्ट होती है। जैसा कि उदाहरण दिया गया था कि स्कूल में कैंटीन, ट्रांसपोर्ट या गार्ड जैसी सुविधाएँ हम किसी दूसरी संस्था से हायर कर सकते हैं और स्कूल पढ़ाई के कार्य पर फोकस कर सकता है। बेहतर परिणाम प्राप्त करना, आउटसोर्सिंग के थ्रू हमारे परिणाम बेहतर हो सकते हैं।
इसमें पूंजी को अवरुद्ध करने की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि हम ये सारी सुविधाएँ दूसरी एजेंसीज को हायर कर कर ले सकते हैं। मितव्ययता प्राप्त करना, इससे बहुत सारी बचत हो जाती है। सुचारू कार्य सुनिश्चित करना, हमारा काम कॉन्टिन्यूस चलता रहता है और हम अपने मेन काम पर फोकस कर सकते हैं। व्यापार का विस्तार, अपने मुख्य गतिविधि पर फोकस करके हम उसमें विस्तार कर सकते हैं और अन्य गैर मुख्य गतिविधियों के लिए दूसरी एजेंसीज को हायर कर सकते हैं। यह हमारे देश में रोजगार की गति को बढ़ाता है और बहुत सारे लोगों को रोजगार प्रदान करता है, जिससे आर्थिक विकास में सहायता मिलती है। इसका एक बहुत ही बड़ा फ़ायदा है श्रमिक परेशानी से मुक्ति। अब हमें लेबर की परेशानी से मुक्ति मिल जाती है। अगर हमने एक गार्ड की एजेंसी को हायर किया हुआ है और हमें 10 गार्ड अपने स्कूल के लिए या अपनी संस्थान के लिए चाहिए, तो हमें उनकी किसी भी समस्या से, पर्सनल समस्या से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमें 10 गार्ड मुहैया कराना हमारी एजेंसी की जिम्मेवारी है और हमें श्रमिकों से डायरेक्ट कांटेक्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बीपीओ का क्षेत्र, व्यावसायिक फर्म निम्नलिखित कार्यों का बीपीओ फर्म को बाह्य स्रोतीकरण कर सकती है। ग्राहक सहायता सेवा, टेली मार्केटिंग सेवाएं, ग्राहक संबंध प्रबंध, लेखांकन सेवाएं व मानव संस्थान प्रबंध। तो इन सभी के लिए हम आउटसोर्सिंग कर सकते हैं। जैसा कि भारत में बहुत सारी कंपनियों ने अपना कस्टमर हेल्प डेस्क और उससे संबंधित सारी सेवाओं के लिए आउटसोर्स किया हुआ है। बड़ी-बड़ी कंपनियां स्वयं ग्राहक सहायता सेवा प्रदान नहीं करती, बल्कि इसके लिए एजेंसीज को हायर करती हैं, जो ग्राहकों की सारी सहायता करने के लिए उपलब्ध होती हैं। बीपीओ की जानकारी के बाद एक और टर्म है केपीओ, नॉलेज प्रोसेसिंग आउटसोर्सिंग, जिसे ज्ञान प्रक्रिया आउटसोर्सिंग भी कहा जाता है। केपीओ का अर्थ है ज्ञान आधारित कार्यों का स्वतंत्र सेवाएं प्रदान करने वाली फर्मों को आउटसोर्स करना। एक फर्म कुछ निश्चित राशि देकर ज्ञान आधारित क्रियाओं जैसे व्यवसाय अनुसंधान, डाटा विश्लेषण, बाजार अनुसंधान, सर्वे इत्यादि को इस कार्य में विशेष ज्ञान वाली फर्मों को सौंप सकती हैं तथा अपना ध्यान मुख्य कार्यों पर केंद्रित कर सकती हैं। तो केपीओ भी बीपीओ का ही एक भाग होता है। अब हम जानते हैं केपीओ और बीपीओ में क्या अंतर है। केपीओ फर्मों को सौंपा हुआ कार्य ज्ञान व सूचना पर आधारित होता है, जबकि बीपीओ फर्मों को सौंपा गया कार्य मूल रूप से प्रक्रिया पर आधारित होता है।
केपीओ का क्षेत्र। केपीओ का क्षेत्र भी बहुत ही विशाल है। इसके अंतर्गत व्यवसाय अनुसंधान सेवाएँ, निवेश अनुसंधान सेवाएँ, डाटा विश्लेषण, बाजार अनुसंधान सेवाएँ, मूल्यांकन एवं निष्पक्षता राय, कानूनी अनुसंधान सेवाएँ या पेटेंट अनुसंधान सेवाएँ जैसी सेवाओं को हम ले सकते हैं ऐसी एजेंसियों से जिनको इस सेक्टर के अंदर महारत हासिल होती है। केपीओ की आवश्यकता एवं लाभ। केपीओ फर्म अपने ग्राहकों को आईटी व अन्य ज्ञान से संबंधित समाधान प्रदान करती है। कम लागत पर ये वह सारी सेवाएँ प्रदान करती हैं जो कि अगर फर्म खुद अपनी तरफ से कोशिश करे तो उसकी लागत बहुत बढ़ जाती है। ग्राहक मुख्य क्रियाओं पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं और अपनी नॉलेज से रिलेटेड जो सेवाएँ हैं वह किसी दूसरे को आउटसोर्स कर सकते हैं। इससे कार्यकुशलता व उत्पादकता में वृद्धि होती है। इसी के साथ ये सेशन समाप्त होता है। Thank you.